हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब दोस्तों? Wish you all a very very happy morning. बहुत ही खूबसूरत दिन है, सावन का आखिरी मंगलवार है और दोस्तों मंगलवार को हम क्या गाते हैं? आज मंगलवार है, बालाजी का वार है। सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है। बोलिए पवन पुत्र हनुमान की जय। दोस्तों सावन का आखिरी मंगलवार, एक छोटा सा टोटका अगर आप कर लेते हैं, अपने घर में गाड़ देते हैं एक छोटी सी चीज़, तो मानी जाती है कि आपकी आर्थिक स्थिति जिंदगी भर डावाडोल नहीं होती है। सावन का माह का आखिरी मंगलवार है, बहुत ही खास है और हनुमान जी की आराधना अगर आप आज के दिन सच्चे दिल से करते हैं तो बेहद फलदायी होता है। सावन का महीना है और हनुमान जी शिवजी के रुद्र अवतार ग्यारहवें अवतार माने गए हैं, क्योंकि माना जाता है कि राम भक्त हनुमान की माता अंजनी ने भगवान शिव की घोर तपस्या की थी और उन्हें पुत्र के रूप में प्राप्त करने का वर मांगा था। तब भगवान शिव ने पवन देव के रूप में अपनी रौद्र शक्ति का अंश यज्ञ कुंड में अर्पित किया था और वही शक्ति अंजनी के गर्भ में प्रविष्ट हुई थी। फिर चैत्र शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को हनुमान जी का जन्म हुआ था। मंगलवार के दिन जन्म हुआ था, इसलिए हनुमान जी के लिए मंगलवार का दिन विशेष प्रिय माना जाता है। दोस्तों हनुमान जी शिव जी के रूप है, इसलिए अगर इस माह में आप हनुमान जी की आराधना करते हैं, खासकर मंगलवार के दिन, तो आपको हनुमान जी और शिव जी दोनों की कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों शिव जी और उनके अवतारों की पूजा करने से कार्यों में आ रही बाधाएं दूर होती है, भाग्य का साथ मिलने लगता है। मंगलवार के दिन सबसे पहले सुबह सुबह आपको उठ करके छोटा सा उपाय करना चाहिए। सूर्य उदय के दो घंटे के अंदर अंदर उठ करके, उठने के बाद क्या करते हैं हम, सबसे पहले आपको रोज ये नियम से करना चाहिए, अपनी हथेलियों के दर्शन करने चाहिए। इससे भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की विशेष कृपा मिलती है। फिर नित्य क्रिया से निवृत्त होकर के स्नान आदि करें। ऑरेंज हो, केसरिया हो, लाल रंग हो, इन कलर्स के वस्त्र आपको धारण करने चाहिए। सबसे पहले सूर्य देव को जल चढ़ाना चाहिए। तांबे के लोटे में पानी भर लें, उसमें लाल फूल, कुमकुम, थोड़े से चावल, जो हो आपके पास, एक गुड़ का टुकड़ा, ये सब मिला करके आप सूर्य देवता को लाल फूल आदि डाल करके जल चढ़ाएं। जल चढ़ाते समय ओम सूर्याय नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम भास्कराय नमः, जो भी मंत्र आपको आते हैं उसका आपको जप करना चाहिए। इस उपाय को करने से मनुष्य को समाज में प्रसिद्धि मिलती है, मान सम्मान, यश की प्राप्ति होती है। नौकरी आदि नहीं होती है तो वो मिलती है, कोई डील आपकी अधूरी रह जाती है तो माना जाता है इस उपाय को करने से पूर्ण होती है।
इसके बाद सावन का महीना है, अगर आपके पास पॉसिबल हो तो शिवलिंग की पूजा करें। कुछ नहीं तो कम से कम शिवलिंग को थोड़ा सा जल अर्पित करें। एक लोटे में थोड़ा शुद्ध जल भर लें, उसमें काले तिल डाल लें और शिवलिंग पर ओम नमः शिवाय का मंत्र जपते हुए जल की पतली धार से इस जल को आप चढ़ाएं और जल चढ़ाने के बाद हो सके तो फूल, बेलपत्र, जो जो आपके पास है, भांग, धतूरा, आकड़े का फूल आदि, वो सभी आप शिवजी की चढ़ा सकते हैं। थोड़े से केसर अपने साथ ले लें, चंदन ले लें, दोनों को मिक्स करके घस लें और फिर पहले उससे शिवलिंग पर त्रिपुंड बनाएं, फिर अपने माथे पर इस केसर से आप तिलक करें। इस उपाय से माता लक्ष्मी की कृपा विशेष रूप से आपके जीवन पर बरसती है। और ध्यान रखें, जो पुरुष है वो शिवलिंग को जल चढ़ाने के बाद दोनों हथेलियों से रगड़ना चाहिए। माना जाता है कि शिवलिंग को अगर आप हथेलियों से रगड़ते हैं, कस के रगड़ते हैं, तो आपके दुर्भाग्य दूर होकर के आपकी किस्मत चमक सकती है। जो लोग ये सब उपाय नहीं कर सकते हैं और अगर चाहते हैं कि शिव जी का श्रृंगार करें तो आप थोड़े से पके हुए चावलों से शिवलिंग का श्रृंगार करें और बाद में इसकी पूजा करें। खासकर मंगलवार के दिन ये उपाय करने से आपकी कुंडली में अगर आप मांगलिक हैं या किसी भी प्रकार के Mangal दोष हैं तो वो जड़ से दूर हो जाते हैं। दोस्तों, इस प्रकार से शिवलिंग की पूजा करें। अगर आप घर में कर रहे हैं तो ठीक, अगर आप मंदिर से करके आ रहे हैं तो ध्यान रखना है, इस उपाय को करने के बाद आपको मंदिर में पीछे की ओर मुड़ करके नहीं देखना है, सीधा अपने घर आ जाना है। और घर आने के बाद सभी कमरों में शंख हो तो शंख बजाएं, नहीं तो आपको अपने घर में घंटी बजानी चाहिए। जोर से घंटी बजाएं, इससे आपके घर की नकारात्मकता बाहर चली जाती है। आपके घर में अगर दरिद्रता है तो वो बाहर चली जाती, किसी प्रकार का किया धरा है तो वो घर से दूर हो जाता है। फिर माता लक्ष्मी आपके घर पे प्रविष्ट करती है। दोस्तों, ये तो हुआ सुबह सुबह का नियम। मंगलवार का दिन है, शाम को पाँच बजे के बाद एक चमत्कारी उपाय बताती हूँ, वो अगर आप करते हैं तो माना जाता है आपके जीवन के बहुत सारे कष्ट जड़ से धीरे धीरे दूर हो जाते हैं। हनुमान जी की मूर्ति हो, फोटो हो या किसी हनुमान मंदिर में भी आप चाह करके ये काम कर सकते हैं। सबसे बेस्ट होता है कि घर में नॉर्थ की दीवार पर यानी उत्तर की दीवार पर हनुमान जी की एक फ़ोटो विराजमान कर लें और फिर उसकी ओर मुख करके आपको आसन लगा लेना चाहिए लाल रंग का, बैठ करके पूजन करना चाहिए। पवित्र हो स्थान, ये देख लें, साफ सुथरा हो और हनुमान जी दक्षिण दिशा की ओर देख रहे हो, ये ध्यान रख लें। और फिर इसके सामने आपको बैठ करके एक चमेली के तेल का दिया जलाना चाहिए। चमेली का ना हो तो सरसों के तेल का दिया जलाएं। ध्यान रखें, जो दीपक जलाएंगे वो मिट्टी का या आटे का होना चाहिए।
इसके बाद हनुमान जी की पूजन करें, hanuman Chalisa का पाठ करें। हनुमान जी को लाल या पीले रंग के फूल, कमल हो, गुलाब हो, गेंदा हो, सूर्यमुखी हो, जो भी फूल हो ये चढ़ाएं। इससे सभी प्रकार के सुख की प्राप्ति होती है। हो सके एक नारियल का आप जुगाड़ कर सकें तो सिंदूर से उस पर स्वस्तिक चिन्ह बना लें। फिर मौली उस नारियल पर लपेट दें, चावल चढ़ाएं, पूजन करें उस नारियल का और पूजा के बाद ये नारियल हनुमान जी को अर्पित कर दें। बाद में आप प्रसाद के तौर पर इस नारियल को बधार करके परिवार में खाने के तौर पे, प्रसाद के तौर पे इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखना है आपको नमक के साथ इस नारियल का सेवन नहीं करना चाहिए। आप चाहें तो एक छोटा सा उपाय और कर सकते हैं। हनुमान जी को पान बेहद पसंद है, इसलिए एक साबुत पान का पत्ता लेकर उस पर थोड़े से गुड़ और थोड़ा सा चना रख करके आप हनुमान जी को भोग लगाते हैं तो माना जाता है आपके जीवन की बहुत सारी बाधाएं, निगेटिविटी जीवन से दूर हो जाती है। दोस्तों, जो भी हो सच्चे दिल से इस दिन हनुमान जी की पूजा करें, ये छोटे-छोटे उपाय करें, आप देखेंगे कैसे आपके जीवन की नेगेटिव एनर्जी आप दूर होकर के आपके घर की जो आर्थिक तंगी है, किसी प्रकार के मांगलिक दोष हैं, जीवन में कुंडली में ग्रह दोष हैं, शनि की साढ़े साती है, ढैया है, कुदृष्टि है, सभी चीज़ें आपके जीवन से बिल्कुल दूर हो जाती है। जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए खास एक उपाय बता देती हूँ। उनको चमेली के तेल का दीपक हनुमान जी के सामने जला करके थोड़े से सिंदूर और एक लाल लंगोट आपको अर्पित करना चाहिए। इस उपाय को करने से अगर आप कंपटीशन आदि में बैठने जा रहे हैं तो आप देखेंगे कैसे चमत्कारिक रूप से आपको प्रतियोगिता में सफलता मिलती है। दोस्तों, एक बहुत ही किस्मत बदलने वाला उपाय माना जाता है। बजरंग बली से हम सभी आशीर्वाद चाहते हैं और आखिरी मंगलवार के दिन अगर मंदिर में जाकर के आप अपने हाथों से बनी हुई लाल गुलाब के फूल की माला चढ़ाते हैं और फिर वहीं पर आसन बिछा करके बैठकर तुलसी की माला से एक छोटे से मंत्र का जप करते हैं। मंत्र क्या है? राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्र नाम ततुन्यम राम नाम वरानने। इस मंत्र का जप करते हैं और फिर हनुमान जी को गुलाब के फूल की माला पहनाने के बाद केवड़े का इत्र हनुमान जी की मूर्ति के दोनों कंधों पर छिड़क देते हैं। हनुमान जी की माला में से फिर एक फूल आपको लेना है और उसको लेकर के घर आ जाना है। इस तरह से आप अगर पूजन करते हैं तो मनुष्य मालामाल होने से कोई नहीं रोक सकता है। ध्यान रखें, मंदिर से जब वापस आए फूल लेकर के पीछे मुड़ करके आपको नहीं देखना है और घर आकर के उस फूल को आपको किसी भी लाल या ऑरेंज रंग के रेशमी वस्त्र में लपेट कर अपने धन के स्थान पर रख देना है। आप चाहें तो पर्स आदि में भी रख सकते हैं। इससे घर में धन की दिन पर दिन बढ़ोतरी होती है, बरकत बनी रहती है और आप देखेंगे कैसे आपके जीवन के सारी निगेटिविटी दूर हो जाती है।
दोस्तों, मंगलवार का दिन है, सावन का महीना है, हरियाली ही हरियाली है और पेड़ पौधे की बात जैसे मैंने पहले भी बताया ना हो ऐसा हो नहीं सकता। पीपल की पूजा विशेषकर बहुत ही फलदायी होती है। पीपल के जड़ में आपको जल ज़रूर चढ़ाना चाहिए। हो सके तो थोड़े से दूध में काले तिल मिला करके पीपल पर चढ़ाएं, इससे बुरा से बुरा समय दूर हो जाता है। शास्त्रों में ऐसा बताया गया है कि पीपल भगवान श्री हरि का ही एक स्वरूप है और इसमें सभी देवी देवताओं और पितृ का वास होता है। इस कारण जो लोग भी पीपल की पूजा करते हैं, जल चढ़ाते हैं, उन्हें सभी प्रकार की सुख सुविधाएं जीवन में ज़रूर प्राप्त होती है। आप चाहें तो सावन का महीना है, एक छोटा सा शिवलिंग अगर है पीपल के नीचे तो बहुत अच्छी बात, नहीं तो आप उस छोटे से शिवलिंग को स्थापित करके नियमित रूप से उस शिवलिंग की पूजा करें तो आपके जीवन की सभी प्रकार की परेशानियां दूर हो सकती है। सरसों के तेल का दिया जलाएं। मंगलवार का दिन है, ओम राम दूताय नमः इस मंत्र का जप करें, ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जप करें और पीपल के फिर ग्यारह पत्ते ले करके जल से उसको साफ तरीके से धो लें। इन पत्तों पर चंदन से या कुमकुम से श्री राम श्री राम ऐसा लिखें। इसके बाद ये पत्ते हनुमान जी को माला बना करके आपको चढ़ा देनी चाहिए। ध्यान रखना है, जब पीपल के पत्ते लेंगे तो टूटे फूटे कटे कटे फटे हुए पत्ते आपको नहीं लेने चाहिए और सारे पत्ते डंडी सहित होने चाहिए, ताकि जब आप इनकी माला बनाएं तो आसानी से बनाई जा सके। दोस्तों, इस उपाय से दुखों से मुक्ति मिलती है। अगर पीपल नहीं मिलता, बैनियन ट्री है या बरगद का पेड़ है तो आप उससे भी ये उपाय कर सकते हैं। दूसरा उपाय भी कर सकते हैं, बरगद के पत्ते से आपको सिर्फ एक पत्ता तोड़ लेना है और उसको साफ स्वच्छ पानी से धो करके कुछ देर हनुमान जी की प्रतिमा के सामने रख देना है। इसके बाद इस पत्ते पर आप केसर से श्री राम श्री राम या राम राम लिखें। अब इस पत्ते को आपको अपने पर्स में रख लेना है। साल भर आप देखेंगे आपके पर्स में पैसों की कमी नहीं होती, धन की बरकत आपके घर में बनी रहती है, आपकी किस्मत बदल जाती है। इसके बाद जब दोबारा सावन का महीना आए तो इस पत्ते को आपको किसी नदी में प्रवाहित कर देना चाहिए और इसी प्रकार से सिद्ध करके एक और बड़ का पत्ता आप अभिमंत्रित करके अपने पर्स में रख सकते हैं। दोस्तों, बहुत ही खूबसूरत उपाय है। मंगलवार का दिन है, सावन का महीना है, हनुमान जी के मंदिर में जाएं, लाल रंग की ध्वजा चढ़ाएं, लाल लंगोट चढ़ाएं, आप देखेंगे बाबा कैसे आपकी नैया को पार लगा देते हैं। Last but not the least दोस्तों, एक छोटा सा उपाय आपको मैं बता देती हूँ। एक चमत्कारी, बिल्कुल ही चमत्कारी उपाय है जिससे आपके घर की अगर आर्थिक स्थिति बुरी तरह बिगड़ चुकी है, आपके घर में धन की बरकत नहीं होती, वास्तु दोष के कारण आपके घर में पैसा आता ही नहीं आता है, उसके पहले चला जाता है। तो एक छोटा सा काम आपको करना है, एक 10 ग्राम चांदी का टुकड़ा ले लेना है, उसको धो करके एक पाटे पर लाल रंग का कपड़ा बिछा ले, उस पर इस चांदी के टुकड़े को रख करके हनुमान जी का कोई भी मंत्र आप जप कर लें। ओम हंग हनुमते नमः, ओम नमः शिवाय, इस तरह से कोई भी मंत्र का आप जप कर लें और फिर उस टुकड़े की अच्छे से पूजन करने के बाद हनुमान जी की प्रतिमा के सामने रख करके उस टुकड़े की भी पूजा आपको करना है। अब आपको सात hanuman Chalisa बोलना है और फिर इस hanuman Chalisa को बोलने के बाद थोड़े से सिंदूर लगा करके उस टुकड़े को आपको हाथों में ले लेना है और फिर hanuman Chalisa बोलते हुए अपने घर के दक्षिण दिशा में जाना है। वहाँ पर आपको इसको गाड़ देना है। अगर आपके घर में दक्षिण दिशा में ऐसी जगह नहीं है, टाइल्स है, आप फ्लैट्स में रहते हैं, वहाँ पर आप नहीं उखाड़ सकते, तो वहाँ पर एक गमला रख करके, पौधा उसमें ना हो गमले में, ये आप ध्यान रखें। किसी मिट्टी के बर्तन में आप थोड़ी सी मिट्टी भर करके उसमें आप इसको गाड़ कर रख सकते हैं। ऐसा करने से आप देखेंगे विद इन टू वीक्स के अंदर अंदर, पंद्रह दिनों के अंदर अंदर आपके घर की आर्थिक स्थिति सुधरने लगती है, साथ ही साथ घर में धन की बरकत होने लगती है। कई बार इस उपाय से आकस्मिक धन की भी प्रा-, प्राप्ति होती है। कुछ लोग बोलते हैं कि मैम लॉटरी के उपाय बताइए, तो कुछ लोगों की मानी जाती है इस उपाय को करने से लॉटरी तक लगने के योग बन जाते हैं। तो दोस्तों, सावन का आखिरी मंगलवार है, पूरा पूरा फायदा उठाएं इस मंगलवार का। बहुत ही खूबसूरत मंगलवार है, सावन का महीना है, शिव का महीना है। साथ ही साथ मंगलवार को पार्वती माता और गौरी माता की पूजा करने से भी मनुष्य और सुहागन स्त्रियां माला माल हो सकती है, पति की लंबी आयु की प्राप्ति होती है। तो कर लीजिए ये उपाय दोस्तों, और अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे सभी लोगों से इन वीडियोस को ज़रूर शेयर करें, क्योंकि हमें नहीं पता कौन सी वीडियो कब किसकी लाइफ बदल दे। Love you all friends, take care, जय माता दी। सब्सक्राइब करके रखें ताकि आप और मैं आने वाले वीडियोस के थ्रू ढेर सारी बातें कर सके। किसी भी तरह के क्वेश्चंस हो वीडियो से रिलेटेड, आप मुझे वीडियो के नीचे लिख के ज़रूर पूछ लें। Take care friends, love you all, जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की और जय हनुमान जी की।